Good morning everyone. Today is your subject moral science class one. बच्चों, मैंने आपका प्रीवियस क्लास में चैप्टर स्टार्ट किया था water and saliva and an elixir to life. मैंने आपका ये चैप्टर स्टार्ट किया था जहां मैंने आपको वाटर के इम्पोर्टेंस के बारे में बताया था। बताया था कि नेचर ने हमें फ्री में बहुत सारी चीज़ें हमें दी है और कैसे पानी हमारे लिए मेडिसिन्स के रूप में काम करता है, और आपको मैंने वाटर्स के बेनिफिट्स के बारे में भी बताया था। तो आज हम लोग इसी चैप्टर्स का आगे पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। आइए पढ़ते हैं। We should not drink water just after our meals. हम लोगों को खाना खाने के बाद पानी नहीं पीनी चाहिए। If we do so, अगर हम लोग ऐसा करते हैं, it works like poison, तो ये पॉइजन की तरह काम करता है। अगर हम ऐसा करते हैं कि खाना खाने के बाद पानी पीते हैं तो वो हमारे लिए एक पॉइजन की तरह काम करता है। We should drink water before और after 45 minutes of our meals. हम लोगों को जो पानी पीना चाहिए वो खाना खाने के पहले या खाना खाने के बाद कम से कम 45 मिनट्स के बाद पानी पीना चाहिए। Because the saliva in our mouth plays a very important role in the in the digestion of our food. क्योंकि जो हमारा जो क्योंकि जो सलाइवा है हमारे मुख में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है और वो हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है। कौन करता है वो? सलाइवा जो हमारे मुंह पे बनता है। When we take water just after meal, जब हम खाना खाने के बाद पानी पी लेते हैं तो it creates problem in our digestive digestive system, ठीक है। तो अगर हम खाना खाने के बाद पीते हैं तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम्स के लिए बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। And we fall prey to many disease, और बहुत सारे डिजीज के हम लोग शिकार हो सकते हैं। So so children, do not drink water just after your meal and also encourage other to do the same. तो बच्चों, आ, हम लोग को खाना खाने के बाद ही पानी पीना चाहिए और दूसरों को भी इनकरेज करें कि वो ऐसा ना करें। Our body contains a valuable matter called saliva. हमारा जो बॉडी है वो बहुत ही मैटर्स, वैल्यूबल मैटर्स को हम लोग सलाइवा कहते हैं। Children, this saliva is very beneficial to our body. बच्चों, ये जो सलाइवा है वो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिट है, ये हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। If there is shortage of saliva in our body, we may fall prey to many diseases.
अगर ये हमारे बॉडी से शॉर्टेज हो जाए, कम हो जाए, या सलाइवा अगर हमारे बॉडी से कम हो जाए तो हमारे शरीर में बहुत सारे डिजीज़ होने लगेंगे, बहुत सारी बीमारियाँ आने आने लगेगी जिससे हम उनका शिकार होने लगेंगे। तो आपको पानी जो इस सलाइवा को शॉर्टेज नहीं होने देना है। Shortage of saliva take place due to unhealthy lifestyle and lack of water in our body. अगर हमारा सलाइवा शॉर्टेज होता है तो वो हमारा जो लाइफ स्टाइल है उसमें वो अनहेल्दी हो जाएगा, हम बीमार होने लगेंगे और हमारे बॉडी में क्या होगा, पानी की कमी होने लगेगी। तो बच्चों, इस चैप्टर्स को आपको अच्छे से पढ़ना है, रीड करना है और जहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम्स होती है मीनिंग में तो आप उसे अंडरलाइन करके कॉपी में नोट करके उसे लर्न करना है। Have a good day.